नमस्कार दोस्तों, YouTube channel Ravi LLB में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में हम भारतीय संविदा अधिनियम 1872 के महत्वपूर्ण टॉपिक उपनिधान bailment के विषय में जानकारी देने वाले हैं। तो वीडियो को बहुत ध्यान से देखिए और यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली नई वीडियो मिले आपको सबसे पहले। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम bailment के प्रावधान और उसकी परिभाषा के विषय में जानेंगे। भारतीय संविदा अधिनियम 1872 की धारा 148 में उपनिधान, उपनिधाता और उपनिहिति की परिभाषा दी गई है। धारा 148 के अनुसार उपनिधान एक व्यक्ति द्वारा दूसरे व्यक्ति को किसी प्रयोजन के लिए इस संविदा पर वस्तुओं का परिदान करना कि जब प्रयोजन पूरा हो जाए तो उसे लौटा दी जाए अथवा परिदान करने वाले व्यक्ति के निर्देश के अनुसार किसी अन्य व्यक्ति को दे दी जाए। धारा 148 में एक स्पष्टीकरण भी दिया गया है, उसको भी हम जान लेते हैं। स्पष्टीकरण कहता है कि यदि वह व्यक्ति जो किसी अन्य के माल पर पहले से ही कब्जा रखता है उसका धारण उपनिहिति के रूप में करने की संविदा करता है तो वे तत्द्वारा उपनिहिति हो जाता है और वस्तु का स्वामी उसका उपनिधाता हो जाता है, यद्यपि वह वस्तु उपनिधान के तौर पर परिदत्त ना किया गया हो। उपनिधान को समझने के लिए उपनिधाता और उपनिहिति को समझना जरूरी है कि ये कौन होते हैं। उपनिधाता और उपनिहिति की परिभाषा धारा 148 में दी गई है। वस्तु को परिदान करने वाला व्यक्ति उपनिधाता कहलाता है और वह व्यक्ति जिसको माल या वस्तु परिदत्त किया जाता है वो उपनिहिति कहलाता है। उपनिधान क्या है? उपनिधान एक ऐसा विषय है जिसके अंतर्गत एक व्यक्ति की चल संपत्ति किसी अन्य व्यक्ति के कब्जे में निश्चित अवधि के लिए चली जाती है। वस्तुओं का स्वामित्व एक व्यक्ति में होता है और उसका कब्जा किसी अन्य व्यक्ति के पास होता है। ऐसा कई स्थितियों में हो सकता है, जैसे गाड़ी को स्टैंड पे जमा करना, घड़ी को मरम्मत के लिए देना या किसी अन्य यंत्र को कारीगर को मरम्मत के लिए देना, वस्तु गृह में सामान, किताबें आदि जमा करना, सुनार को गहने बनाने के लिए सोना देना, धोबी को कपड़ा धोने के लिए देना। ये सब स्थितियां ऐसी हैं जिसमें एक व्यक्ति की संपत्ति किसी विशेष कार्य के लिए किसी अन्य व्यक्ति के पास रहती हैं और इन दोनों संबंधों को उपनिधान का संबंध कहते हैं। उपरोक्त स्थितियों से स्पष्ट होता है कि उपनिधान सार्वजनिक महत्व का एक महत्वपूर्ण विषय है। अब हम जानते हैं उपनिधान के आवश्यक तत्व के विषय में। चल संपत्ति का होना। उपनिधान का पहला आवश्यक तत्व संपत्ति का चल होना है। अचल संपत्ति का उपनिधान नहीं किया जा सकता है। अचल संपत्ति का हस्तांतरण या परिदान केवल पट्टे या बंधक आदि के द्वारा किया जा सकता है। फिर चल संपत्ति में भी किसी वस्तु का होना आवश्यक है, क्योंकि परिदान केवल वस्तुओं का किया जा सकता है, धन का नहीं। कब्जे का परिदान। उपनिधान के लिए आवश्यक है कि कब्जे का परिदान हो। एक व्यक्ति ने दूसरे व्यक्ति को किसी उद्देश्य के लिए किसी वस्तु का परिदान किया हो। ऐसा परिदान अस्थायी होता है, क्योंकि स्थायी रूप से वस्तुओं का परिदान या मूल्य के बदले वस्तुओं का परिदान उपनिधान की श्रेणी में नहीं आता है। कई बार परिस्थितियों के अधीन हुए कार्य या आचरण को भी परिदान माना जा सकता है। यदि वस्तु दूसरे व्यक्ति को नहीं सौंपी गई है तो उपनिधान स्थापित नहीं होता है।
के पिल्लई वर्सेस विजय लक्ष्मी के वाद में वादी जो एक महिला थी, उसने सुनार को अपने पुराने जेवर गलाकर नए जेवर बनाने के लिए दिए। वे रोज सुनार के पास गहना बनाने का कार्य देखती थी और शाम को अधूरे बने गहने को एक बॉक्स में बंद करके ताला लगा देती थी और चाबी अपने पास लेकर चली आती थी। एक दिन सवेरे उसे गहने गायब मिले। न्यायालय ने अभी निर्धारित किया कि सुनार जिम्मेदार नहीं था क्योंकि वस्तुओं का नियंत्रण वादी के हाथ में था, इसीलिए उपनिधान स्थापित नहीं हुआ। परिदान किसी प्रयोजन के लिए किया गया हो। विधिपूर्ण परिदान के लिए आवश्यक है कि वस्तु का परिदान किसी प्रयोजन के लिए किया गया हो और माल इस शर्त पर दिया गया हो कि जब प्रयोजन पूर्ण हो जाएगा तो वस्तु उपनिधाता को लौटा दिया जाएगा या उसके द्वारा अधिकृत किसी अन्य व्यक्ति को दे दिया जाएगा। प्रयोजन पूर्ण होने पर माल की वापसी। उपनिधान में कब्जे का अधिकार स्थानांतरित होता है और माल को जब प्रयोजन पूरा हो जाए तो वापस कर दिया जाएगा या उन्हें परिदान करने वाले व्यक्ति के निर्देशानुसार अन्य व्यक्ति को दे दिया जाएगा। यह तत्व उपनिधान के अन्य संव्यवहारों जैसे विक्रय या भेंट जहां की माल में संपत्ति का स्थानांतरण विमोदित करता है। संविदा के अंतर्गत वस्तु का परिदान। उपनिधान के लिए आवश्यक है कि वस्तु का परिदान किसी संविदा या अनुबंध के अंतर्गत किया गया हो, परंतु कभी-कभी बिना संविदा के ही उपनिधान स्थापित हो जाता है। खोई हुई वस्तु पाने वाला और मालिक के बीच कोई संविदा नहीं होती है, परंतु फिर भी वस्तु पाने वाला उपनिहिति माना जाता है। Ram Gulam versus state of Uttar Pradesh के वाद में वादी के गहने चोरी हो गए। संयोग से पुलिस ने चोरों को पकड़कर गहने बरामद कर लिए। गहने पुलिस के कब्जे में ही थे कि फिर चोरी हो गए। निर्णित हुआ कि सरकार दायी नहीं थी क्योंकि गहने उसके पास किसी संविदा के अंतर्गत नहीं आए थे। State of Gujarat versus Memon Mohammad के वाद में वादी की कुछ गाड़ियां और कुछ अन्य सामान राज्य सरकार द्वारा कस्टम एक्ट के तहत जब्त कर लिए गए। जब वहां सरकार के अभिरक्षा में थे तो वे सरकार की लापरवाही से खराब हो गए। राज्य सरकार को जिम्मेदार माना गया क्योंकि राज्य सरकार उपनिहिति थी। न्यायालय ने अभी निर्धारित किया कि उपनिधान का निर्माण संविदा के द्वारा उन्हीं मामलों में होता है जहां इसका उदय संविदा से होता है, परंतु यह कहना सही है कि बिना परिवर्तनीय संविदा के उपनिधान हो ही नहीं सकता है। भारतीय संविदा अधिनियम की धारा 150 के अनुसार उपनिधाता का यह कर्तव्य है कि वह उपनिहित माल की सभी खामियों को बताए। जब उपनिधाता किसी माल को उपनिहित करता है तो उस माल से संबंधित सभी खामियों को उपनिहिति को बता देना चाहिए, भले ही वह उपनिहिति जानता हो या नहीं, चाहे वह खामी से उपनिहिति को कोई नुकसान हो सकता हो या नहीं। यदि ऐसा उपनिधाता द्वारा नहीं किया जाता है तो उपनिहित माल की जिम्मेदारी उपनिधाता की होगी और उपनिहिति को यदि कोई नुकसान होता है तो इसकी भरपाई भी उपनिधाता को करना होगा।
यदि माल भाड़े पर उपनिहित किया गया है और माल से कोई नुकसान होता है तो उसका नुकसान उपनिधाता को देना होगा, भले उपनिधाता उस नुकसान से परिचित नहीं रहा हो। इस बात को उदाहरण से समझते हैं। का ने खा को एक गाय उधार के रूप में दी। का जानता था कि इस गाय से दूध निकालना बहुत मुश्किल है क्योंकि ये पैर मारती है। इस बात को खा को गाय देते समय नहीं बताई। जब खा गाय ले गया तो दूध निकालते समय गाय ने पैर मारा और जिससे खा को चोटें आ गईं। का को इस चोट के लिए खा को भरपाई करनी होगी क्योंकि का ने खा को गाय देते समय इसकी इस खामी को नहीं बताया था कि ये गाय दूध निकालते समय पैर मारती है। उपनिधान के प्रकार, काइंड्स ऑफ bailment. एक महत्वपूर्ण अंग्रेजी वाद कागज बनाम बर्नार्ड में लॉर्ड हार्ट ने निम्नलिखित छह प्रकार के उपनिधान का वर्णन किया है। किराया, जब वस्तु को उपनिहिति को किराए पर दी जाती है तब वह किराए पर दिया हुआ उपनिधान कहलाती है। गिरवी, गिरवी रूपी उपनिधान में ऋणी द्वारा ऋणदाता के उधार के लिए दिए गए धन की प्रतिभूति स्वरूप वस्तुएं ऋणदाता के पास रखी जाती हैं। जमा, यह वस्तु को सुरक्षित अभिरक्षा में रखे जाने के लिए किया जाने वाला एक सामान्य प्रकार का उपनिधान होता है। बैंक के लॉकर में मूल्यवान वस्तुओं को रखा जाना इसका अच्छा उदाहरण है, लेकिन बैंक के बचत खाते में रुपए जमा करना उपनिधान नहीं है। मंगनी, किसी व्यक्ति को निःशुल्क कोई वस्तु उपयोग के लिए प्रदान करना मंगनी रूपी उपनिधान कहलाता है, जैसे किसी मित्र को कोई किताब पढ़ने के लिए उधार पर देना। वाहक, वस्तुओं को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने हेतु वाहक का परिधान करना उपनिधान की श्रेणी में आता है। मैंडमस निरपेक्ष, किसी वस्तु की मरम्मत और निर्माण के लिए देना मैंडमस निरपेक्ष कहलाता है। सामान्यतः वाहन को मरम्मत के लिए देना, दर्जी को कपड़े सिलने के लिए देना आदि इसके अच्छे उदाहरण हो सकते हैं। उम्मीद करते हैं आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। और यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले नए वीडियो मिले सबसे पहले। तो मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।